नमस्ते जी, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे IGNOU MEG-14 की एक इंपॉर्टेंट short story जो कि है Very Lonely She, जिसे लिखा है मोतीलाल जोतवानी ने। एंड इन्होंने इसको ओरिजिनली जो है सिंधी लैंग्वेज में लिखा था। तो सिंधी लैंग्वेज में जो इसका ओरिजिनल टाइटल है वो है अकेली अकेली हूँ, लेकिन लेटर ऑन इसको डॉक्टर नंदलाल जोतवानी ने इंग्लिश में ट्रांसलेट किया था। फिर इसका टाइटल पड़ा था Very Lonely She. तो इस स्टोरी की समरी डिस्कस करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा राइटर मोतीलाल जोतवानी के बारे में बता देती हूँ, क्योंकि आपको एग्जाम में राइटर की डिटेल भी देनी होती है, तो इसीलिए आप इसको भी याद रखा करो जो मैं आपको राइटर की डिटेल्स देती हूँ। तो स्टार्ट करते हैं। कि तो मोतीलाल जोतवानी एक फेमस इंडियन राइटर हैं, स्पेशली ये सिंधी लैंग्वेज में लिखते हैं। एंड इनका जन्म हुआ था 13 जनवरी 1936 में सिंध ब्रिटिश इंडिया में। एंड इनकी डेथ हुई थी 28 जनवरी 2008 में पुणे इंडिया में। तो इनके कुछ फेमस वर्क हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। एक है कोट एंड एक है इहे रिश्ता नाता। तो इन्होंने एक्चुअली सिंधी लैंग्वेज में लिखा है, तो ये आपका टाइटल सिंधी लैंग्वेज में है। एंड इसके अलावा इनको जो फेमस अवार्ड्स मिले हैं वो भी देख लेते हैं। तो सबसे पहले है पद्मश्री, सेकंड है शाह अब्दुल लतीफ़ अवार्ड जो इनको मिला है, एंड थर्ड इनको साहित्य अकेडमी अवार्ड भी मिला है। तो ये था हमारे राइटर मोतीलाल जोतवानी के बारे में। तो अब हम डिस्कस करेंगे हमारी short story Very Lonely She के बारे में। Very Lonely She ये जो हमारी short story है ये बेसिकली ओल्ड एज में किसी इंसान की पेन एंड उसकी लोनलीनेस को डिपिक्ट करती है। एंड इसमें आपके दो ही मेन कैरेक्टर हैं, एक है पूरन मौसी जो कि हमारी मेन प्रोटैगनिस्ट है, एंड सेकंड है मनोहर जो कि पूरन मौसी का नेफ्यू होता है। तो ये आपके दो ही मेन कैरेक्टर हैं। तो स्टार्ट करते हैं इस short story की समरी। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि इस short story की मेन कैरेक्टर है पूरन मौसी जो कि आगरा में अकेली रहती हैं। एंड ये अब एक विडो हैं क्योंकि इनके हस्बैंड की डेथ हो चुकी है। एंड इनके जो थोड़े बहुत रिलेटिव्स हैं उनका बिहेवियर पूरन मौसी की और अच्छा नहीं है। एंड पूरन मौसी का कोई भी रिलेटिव इनके बारे में बॉदर नहीं करता है। एक्चुअली पूरन मौसी के जो हस्बैंड हैं उन्होंने शादी के कुछ टाइम बाद ही इनको छोड़ दिया था। हालांकि इनके जो हस्बैंड हैं वो अब नहीं हैं, ये अब एक विडो हैं। तो अपने पति के छोड़ने के बाद जो है पूरन मौसी उस टाइम पे अपने पेरेंट्स के पास रहने के लिए आगरा चली गई थी। तो अपने पेरेंट्स की डेथ के बाद अब ये आगरा में बिल्कुल अकेली रहती हैं। एंड जब पूरन मौसी यंग थी तो ये आगरा में वुमेन के लिए डोमेस्टिक स्कूल भी चलाया करती थी, लेकिन जैसे जैसे टाइम बीता ये बूढ़ी हो गई तो स्कूल चला पाना इनके लिए पॉसिबल नहीं हो पाया, तो इन्होंने अपना जो स्कूल है वो बेच दिया। एंड इसके बाद इनका जो अर्निंग सोर्स था वो सिर्फ एक ही था, वो है पेरेंटल हाउस, जिसको इन्होंने रेंट पे दिया हुआ है। एक्चुअली जिस घर में पूरन मौसी रह रही हैं ये इनका पेरेंटल हाउस है, because अपने पति के छोड़ने के बाद ये अपने पेरेंट्स के घर पर ही रह रही हैं। तो फिर इस घर का इन्होंने कुछ हिस्सा जो है वो रेंट पर दिया है एंड रेंट से जो भी इनको थोड़ा बहुत पैसा आता है उसी से ये अपना घर चला रही हैं। एंड अर्निंग सोर्स और कोई है नहीं, ना ही पूरन मौसी के कोई बच्चे हैं। तो पूरन मौसी जो है वो काफ़ी ज़्यादा पुअर है एंड ये अपने लिए टीवी, टेलीफोन और इवन न्यूज़पेपर तक अफोर्ड नहीं कर पाती हैं। तो फिर एक दिन इस स्टोरी का सेकंड कैरेक्टर यानी कि मनोहर जो है वो पूरन मौसी से मिलने के लिए आता है। एक्चुअली मनोहर दिल्ली जा रहा था, तो इसने सोचा कि क्यों ना ये जाते जाते आगरा से होता हुआ जाए एंड अपनी पूरन मौसी से ही मिल ले।
एक्चुअली ये जो आपका मनोहर है, ये काफ़ी ज़्यादा डिसेंट सा पर्सन है जो अपनी फैमिली में काफ़ी ज़्यादा बिजी रहता है एंड इसी कारण इसने कहीं ना कहीं अपनी पूरन मौसी को नेग्लेक्ट किया था। इवन जब मनोहर के फादर की डेथ हो गई थी तो उसने ये न्यूज़ भी पूरन मौसी को नहीं दी थी, बिकॉज उस दौरान इसे लगा था कि ये फैमिली डेथ की जो न्यूज़ है ये पूरन मौसी को देना उतना ज़्यादा ज़रूरी नहीं है।
एंड अब जब मनोहर अपनी मौसी के पास उनसे मिलने के लिए जाता है तो इससे पूरन मौसी की हालत देखकर काफ़ी ज़्यादा दुख पहुंचता है। एंड ये मिलकर अब अपने फादर की डेथ की न्यूज़ भी पूरन मौसी को बताता है। एंड पूरन मौसी ये सुनकर बिल्कुल शॉक्ड रह जाती है कि उसकी जो बहन है उनके हस्बैंड की डेथ हो चुकी है एंड किसी ने उसे इस डेथ के बारे में इन्फॉर्म तक नहीं किया। एंड जो पूरन मौसी है उसको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर दुख होता है। लेकिन फिर मनोहर को भी अपनी गलती रियलाइज़ हो जाती है कि कहीं ना कहीं उसने फैमिली डेथ की न्यूज़ पूरन मौसी को ना देकर ठीक नहीं किया है। एंड यहाँ पर मनोहर जो है काफ़ी ज़्यादा गिल्ट भी फील करता है।
एंड मनोहर जो है वो पूरन मौसी से माफ़ी भी मांगता है एंड ये वहाँ से चला जाता है। एंड जैसा कि पूरन मौसी बिल्कुल अकेली रहती है तो पूरन मौसी ने अपनी लाइफ की इस लोनलीनेस को एक्सेप्ट कर लिया है एंड उसे अपनी इस स्ट्रगलिंग लाइफ से कोई भी कंप्लेंट नहीं है। हालांकि पूरन मौसी ने बहुत सी दुख तकलीफ़ें अपनी लाइफ में देखी हैं, बहुत से अप्स एंड डाउन से ये गुजरी हैं, बट पूरन मौसी कभी भी निराश नहीं हुई, ना ये किसी के सामने झुकी, बिकॉज पूरन मौसी के लिए उनकी जो सेल्फ रिस्पेक्ट है वो काफ़ी ज़्यादा मैटर करती है। हालांकि वो अपने पास्ट के हर्ट्स को भूल नहीं पाई है, बट उसने फिर भी अकेले जीना सीख लिया है, यानी कि पूरन मौसी ने अकेले जीना सीख लिया है। एंड पूरन मौसी ने अपनी ऐसी स्ट्रगलिंग लाइफ को एज इट इज़ ही एक्सेप्ट कर लिया है। तो यहाँ पर हमारी इस शॉर्ट स्टोरी की समरी ख़त्म होती है। ओके, तो इस स्टोरी के थ्रू जो हमारे राइटर हैं वो हमें यही बताना चाह रहे हैं कि हमें अपनी डेली लाइफ में पैसा कमाने की होड़ में या चीज़ें पाने की होड़ में कभी भी अपनी फैमिली रिलेशनशिप को पीछे नहीं छोड़ना चाहिए, मतलब कि अपनी जो फैमिली रिलेशंस हैं उनको नेग्लेक्ट नहीं करना चाहिए, बल्कि हमें फैमिली एंड रिलेटिव्स की इंपॉर्टेंस को समझना चाहिए एंड फैमिलियल बॉन्ड को वीक नहीं बल्कि स्ट्रॉन्ग ही बनाना चाहिए। बिकॉज कई बार फिर रिलेटिव्स होते हुए भी कोई इंसान पूरन मौसी के जैसे लोनली पड़ जाता है, जो कि बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। बिकॉज हर इंसान जो है वो अपनी रिलेटिव से जो है अटेंशन सीक करना चाहता है, उनसे प्यार चाहता है, उनके साथ उनका इंटरेक्शन चाहता है। तो इस तरह से अपने रिलेटिव्स को मतलब कि नेग्लेक्ट नहीं करना चाहिए। अगर स्पेशली अगर वो किसी प्रॉब्लम में है या मतलब सफ़र कर रहे हैं तो उस टाइम पे तो उनको ज़रूर सपोर्ट करना चाहिए, जो सपोर्ट पूरन मौसी को नहीं मिल पाया है। तो यही मैसेज जो है हमारे राइटर हमें देना चाह रहे हैं। तो यही था short story very lonely she के बारे में। आई होप आप लोगों के लिए वीडियो हेल्पफुल रहेगी। एंड अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, शेयर करो एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि मेरी अपकमिंग वीडियोस की आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। ओके, तो मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.